Hello guys, welcome to my channel. Good evening guys. अभी तो इस टाइम चाय का टाइम है, पर अभी आ, सोच रही हूँ थोड़ा रेस्ट कर लूँ क्योंकि अभी अभी जस्ट चीकू सोया है। आज मेरा टॉपिक है कि बच्चे रात भर अच्छी नींद क्यों नहीं लेते, ऐसा क्या करें जो अच्छी नींद ले और रात भर और माँ को भी थोड़ा आराम मिले। तो मैं आपको और यूट्यूबर की तरह झूठ नहीं बोलूँगी और मैं सिर्फ अपना ही एक्सपीरियंस शेयर करूँगी कि मेरे साथ क्या हुआ और मैं ऐसा क्या करती थी कि जो मेरा बच्चा अच्छे से सो जाए। और ऐसा ऐसा सबके साथ होता है। कुछ बच्चे जो होते हैं बहुत ही तंग करते हैं अपने पेरेंट्स को। आपको मेरी आवाज़ से पता लग रहा होगा कि अभी भी इसको नींद आ रही है, इसकी आवाज़ में थकावट है। <laughs> ऐसा होता है सब मदर्स के साथ जो न्यू बॉर्न बेबी की मदर्स होती हैं, क्योंकि उनको उनको सिर्फ बच्चा ही नहीं देखना, उनको घर का भी काम देखना होता है। अभी अभी चीकू सोया है, ये भी ये भी सिर्फ इसका 10-15 मिनट का पावर नैप है, अभी ये अच्छे से नहीं सोएगा। तो आपको यही करना है कि बच्चे को जितना हो सके अच्छी अच्छी मसाज दें, उसकी मालिश करें दिन में पाँच बार छः बार जब भी आपको समय मिले। और उसका हर टाइम अच्छे से उसको क्लीनिंग रखे, उसकी जगह भी क्लीनिंग रखे और नैपी हमेशा बदलते रहें। उसको देख, उसको फीड भी कराते रही, कराते रहिए ताकि वो भूखा रहेगा तब भी रोएगा, अगर उसने सुसु किया है तब भी रोएगा, अगर उसने पोटी किया है तब भी रोएगा, अगर उसका कुछ दर्द हो रहा है वो तब भी रोएगा। आपको इस बात का ध्यान देना है कि बच्चे ने फीड लिया है, बच्चे को कोई गैस तो नहीं हुई है, बच्चे ने सुसु तो नहीं किया है, वो अपने डायपर की वजह से भी रो सकता है कि वो डायपर में डिस्कम्फर्ट है, डायपर फुल हो गया है। कोई कोई माँ माएँ होती हैं, कोई कोई मदर्स होती है जो आठ आठ घंटे से ज़्यादा चौबीस चौबीस घंटा एक ही डायपर पहना पहना के रखती हैं। ऐसा आप बिल्कुल भी गलती मत करना, ये आपके साथ बहुत बुरा कर सकता है, आपके बच्चे के साथ बहुत बुरा हो सकता है। डायपर हमेशा चेंज करते रहना चाहिए। और जब भी आप देखेंगे, एक चीज़ तो गौर से देखेंगे, जब भी हम अपने बच्चे को नहलाते हैं, अगर आपको नहलाना है तो कभी भी ठंडे पानी से मत नहलाइए, थोड़ा सा गर्म पानी कर लीजिए, उसी से नहलाइए। बच्चे को आराम मिलता है, उसकी बॉडी को भी आराम मिलता है। नहला के उसका मसाज कीजिए, जो भी आप ऑयल यूज़ करते होंगे उसका मसाज करके उसको फीड कराइए, उसके बाद वो खुद ही सो जाएगा। ये आप तरीका अपना के देखिए, क्योंकि मेरे साथ तो ऐसा ही हुआ है, मैं हर बार यही तकनीक अपनाती थी। और इसको पाँच छः बार अगर अच्छे से इसका मसाज हो जाए तो ये सो जाता था। शुरुआती महीनों में बच्चे, सभी बच्चे तंग करते हैं, दिन में सो लेते हैं, रात में नहीं सोते हैं, सभी मदर्स का यही हाल है। और इसका कोई वो नहीं है कि ये आप अगर रात में इसको मसाज कर दोगे तो रात में सो जाएगा। अगर बच्चे ने नींद, दिन में ही नींद पूरी कर ली है तो वो रात में कहाँ सो पाएगा। जैसे हम लोग ही दिन में अगर कितना सो जाएँगे तो हमको रात में नहीं नींद आएगी, ऐसे ही बच्चे भी होते हैं। इसलिए जितना हो सके आप बच्चे को फ़ीड कराइए, उसकी मसाज करिए, उसका नैपी देखिए उसने सुसु पोटी तो नहीं किया, उसका पेट चेक।